नमस्ते, मैं हूं मयूर जैन और आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से रिलेटेड। मैं आपको जल्दी से एक जानकारी दे देना चाहता हूं कि अब मेरे इस यूट्यूब चैनल में मध्य प्रदेश की सामान्य जानकारी से रिलेटेड हर एक वीडियो में आपको जिलेवार जानकारी मिलेगी। आज हम इस वीडियो में भोपाल ज़िले को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो अलग अलग ज़िले से रिलेटेड जो वहाँ पर ऐतिहासिक चीज़ है और जिसके लिए वह फेमस है वो सब पॉइंट कवर किए जाएंगे। तो प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो आइए जल्दी से जो ट्रेंडिंग में चल रहा है उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश में तीन नए ज़िले बनाए गए हैं जो कि मैहर, चाचौड़ और नागदा के नाम से जाना जाता है। क्योंकि कमलनाथ सरकार ने मार्च 2020 में इन तीन ज़िलों की राज्य में घोषणा की थी। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो सतना ज़िला जो है वहाँ से अलग करके मैहर बनाया गया है और गुना ज़िला से अलग करके चाचौड़ और उज्जैन ज़िला से अलग करके नागदा ज़िला बनाया गया है, जो कि पहले मध्य प्रदेश में ज़िलों की संख्या 52 थी, अब तीन और ज़िले नए बन गए हैं, तो कुल संख्या ज़िलों की 55 हो गई है। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे भोपाल ज़िले का बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन और महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन के बारे में कि जो भोपाल में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वह क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही आता है कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और यह अपने आप में एक ज़िला भी है। इसे झीलों का नगर भी कहा जाता है, झीलों की नगरी भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें झील और पहाड़ दोनों पाए जाते हैं इस ज़िले में। और यहाँ पर राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी, Vallabh Bhawan, Indian Institute of Forest Management I I F M यानी इसका हिंदी नाम है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भी उपस्थित है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वल्लभ भवन और न्यायिक अकादमी, राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी। अब राष्ट्रीय न्याय न्यायिक अकादमी के बारे में अगर हम जानकारी लें तो इसका पंजीकरण 17 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में तय हुआ था। यह भोपाल में स्थापित है, लेकिन इसका जो पंजीकरण कार्यालय है वह दिल्ली में है। अकादमी के उद्देश्य में न्यायिक सुधार, निष्पक्षता, नीति निर्माण को ज़्यादा जोर दिया गया है, जो कि इस अकादमी के मेन पॉइंट हैं जो इस अकादमी से काम होता होना है या होता है। तो अगर ऐसा कुछ पूछा जाता है कि राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी का कार्य क्या है, तो आप वहाँ पर अगर क्वेश्चन में पूछा जाए तो न्यायिक सुधार और नीति निर्माण और निष्पक्षता और कुशलता, बेहतर कुशलता, ये सब इस राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी का उद्देश्य है। वल्लभ भवन जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये मंत्रालय है वल्लभ भवन। पूरे मध्य प्रदेश में जितने भी डिपार्टमेंट चलते हैं सबके आदेश यहीं से निकलते हैं और देखा जाए तो पूरा मध्य प्रदेश को मैनेजमेंट करने के लिए वल्लभ भवन से ही हर एक काम होता है। अब घनत्व की बात की जाए तो भोपाल ज़िले में 855 प्रति व्यक्ति किलोमीटर के हिसाब से जनसंख्या घनत्व है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा पॉइंट है। भोपाल की स्थापना ग्यारहवीं सदी में परमार वंश से रिलेटेड राजा भोज ने की थी। अब ग्यारहवीं सदी में राजा भोज ने जिस नगर की स्थापना की थी वह भोजताल या फिर भोजपाल नगर के नाम से प्रसिद्ध था। वर्तमान भोपाल की स्थापना अफगान योद्धा, ये वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसको आप जरूर नोट कर लें। अफगान योद्धा दोस्त मोहम्मद खान ने 1720 में जो वर्तमान भोपाल है उसकी स्थापना की थी, तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए। अब बात करते हैं कि भोपाल में क्या है और परीक्षा की दृष्टि से जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया है तो वो पॉइंट कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर नौका स्कूल जो है, प्रथम राष्ट्रीय नौका स्कूल जिसे सैलिंग स्कूल भी बोलते हैं, सन 2006 में भोपाल में स्थापित किया गया था, जो कि बड़ी झील जिसे बड़ी लेक भी बोलते हैं, वहाँ पर यह स्कूल चालू किया गया था। और देश का प्रथम आपदा प्रबंधन संस्थान जो है वो भोपाल में स्थापित है और भोपाल में जो इसरो का उपग्रह केंद्र भी भोपाल में ही स्थित है। तो ये तीन पॉइंट आपको नोट कर कर चलना है। एक इसरो वाला, इसरो का उपग्रह केंद्र भोपाल में है और देश का प्रथम आपदा प्रबंधन संस्थान भोपाल में है। और जो नौका स्कूल है, अब आपको देखेगा नौका स्कूल जो है वह सन 2006 में भोपाल में ही स्थित किया गया था। एस ए आई साई का क्षेत्रीय कार्यालय भी यहीं पे स्थित है। साई का फुल फॉर्म क्या है? Sport authority of India. तो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसको अगर हिंदी में देखा जाए तो खेल, भारतीय खेल प्राधिकरण इसको हिंदी में बोलते हैं, तो ये भी भोपाल में स्थित है।
ऐशबाग स्टेडियम जो कि भोपाल में स्थित है, बहुत ही सुप्रसिद्ध है। यहाँ पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जाता है और यहाँ पर जो बेस्ट सुप्रसिद्ध गेम है वह हॉकी है और इसकी स्थापना 1931 में भोपाल में ही की गई थी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में ही स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। अब सबसे मेजर पॉइंट आता है भोपाल गैस त्रासदी, जो कि आप लोगों ने सुना होगा। यह 2-3 दिसंबर को उन्नीस सौ चौरासी में भीषण गैस त्रासदी के नाम से भी जानी जाती है, जो कि 2-3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। ये डेट आपको याद रखना है। इसमें कई लोगों की मौत हुई थी और कई सालों तक अपाहिज, यहाँ तक कि अभी तक भी उसका असर देखा जा सकता है उस गैस त्रासदी को। अब जो ये गैस त्रासदी हुई थी, ये किस कारखाने से हुई थी? यह यूनियन कार्बाइड नामक कारखाने से गैस का रिसाव हुआ था। और जो गैस का रिसाव हुआ था वह कौन सी गैस थी? तो वह मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस थी जिसका रिसाव हुआ था और जिसके रिसाव होने से कई लोगों की जान भी गई थी। अब इस गैस रिसाव को रोकने के लिए, फैक्ट्री में जितनी भी गैस बची है उसको रोकने के लिए तुरंत सरकार ने ऑपरेशन फेथ चलाया, जो कि ऑपरेशन फेथ बहुत ही सुप्रसिद्ध है। यह इसलिए सुप्रसिद्ध है क्योंकि कई परीक्षाओं में ऑपरेशन फेथ के बारे में पूछा गया है। ऑपरेशन फेथ किस चीज़ से रिलेटेड है या फिर भोपाल गैस त्रासदी में कौन सा ऑपरेशन चलाया गया, तो ऑपरेशन फेथ चलाया गया गैस को ख़त्म करने के लिए, उसके प्रभाव को ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन फेथ चलाया गया। ये आप नोट कर लीजिए, ये वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसकी जांच के लिए एन के सिंह की अध्यक्षता में एक टीम का गठन किया गया, जो कि जब ये घटना हुई तो इसकी जांच के लिए एक टीम बनाई गई जिसके अध्यक्ष एन के सिंह थे, जिनकी अध्यक्षता में एक टीम का गठन किया गया। तो मैंने आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दी है भोपाल से रिलेटेड, और बेसिक ना मानते हुए यह वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट जानकारी भी है जिसमें मैंने मोस्ट पॉइंट कवर करने की कोशिश की है। अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि भोपाल में बड़ी मस्जिद भी है जिसमें भारत की सबसे ज़्यादा बैठक व्यवस्था वाली बड़ी मस्जिद है, जिसका नाम अगर हम यहाँ पर देखें तो उसका नाम है ताजुल मस्जिद। यह भारत की सबसे बड़ी बैठक व्यवस्था वाली मस्जिद भोपाल में ही स्थित है और सबसे छोटी मस्जिद भी भोपाल में स्थित है, जिसका नाम है, इसको हम सबसे छोटी मस्जिद के ही नाम से जानते हैं और इसको ढाई सीढ़ी मस्जिद भी कहा जाता है। और वन विहार भी, राष्ट्रीय उद्यान वन विहार, ये भी भोपाल में स्थित है। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने कवर करने की कोशिश की है जो कि आपको हेल्पफुल होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.